आपैस तो हेलो इसमीuten कि मैं वेख टू दीना अधर वीडियो तू आजd की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कियार इस्पीकर्स के अंदर जो ओम होता है वह ओम होता क्या है अखिर में कभी लोग बाते कि चार चार कर BO कर आaja दो चारो चारी जूड़ के 2 हो जाता है दो कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है चीराग और आप देख रहे हैं डीजे गुरू चीराग यूटूब चैनल तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर में आपको ओम के बारे में बताने वाला हूं क्यार ओम अखिरकार होता क्या है दोस्तों उपर की तरफ आपको डाइग्राम हैं क्यारो म prise का मंबूर पर कर दोस्तों सबसे पहले यह जरूरूर से समझना चाहिए के और ओम आखिरकार है क्या चीजा है दुस्तों जैसा कि आपका क्या काम है और ये कहा कहा कैसे यूज होता है उसके बारे में भी थोड़ा आपको explain करता हूँ दोस्तो जो speaker के अंदर ohm होता है उस ohm का का काम ये होता है कि वो speaker का load decide करता है तो आप इस तरीके से मान सकते हैं क्यार speaker का जो load है वो इस ohm के द्वारा बताये अब जैसे कि कोई speaker होता है वो 2 ohm का भी होता है कोई 4 ohm का भी होता है कोई 8 ohm का भी होता है कोई 16 ohm का भी होता है दोस्तों यह आपको समझा चाहिए कि यह speaker का load है अब बात करते है कि यार कभी ओम घटता भी है कभी बढ़ भी जाता है तो वो कैसे ही डिसेड होता है वो सारा मैं आपको समझाता हूँ अभी लोड की बात हुई तो थोड़ा लोड के बारे मैं भी एक्स्प्लेंट करता हूँ क्या लोड क्या चीज़ है तो दोस्तो जैसा कि माना जाता है कि कोईल के तार की जो मोटा ही होती है यानि कि स्पीकर के जो कोईल के तार की मोटा ही होती है उसी से लोड डिसेड होता है यानि वो ही लोड का काम भी करता है और ये भी शायद मित या पिर कह सकते हैं कि एक बात है कि यार जितना मोटा तार होगा उसका लोड उतना ही बढ़ता जाएगा हाला कि रेजिस्टेंस में ये चीज वर्क करती है लेकिन लोड का भी मुझे कंफर्म नहीं है इसलिए फिर भी वताना जरूरी था इसलिए मैंने बता दिया और अब मेरे भाई लोग का सवाल जो की लोग बोलते है कि यार ओम घटता कैसे बढ़ता कैसे तो दोस्तों ये सारा वाइरिंग का खेले यानि आपको दो कनेक्शन पता होंगे स्पिकर के अंदर एक होते है पैरलल कनेक्शन एक होते हैं सिरीज कनेक्शन दोस्तों पैरलल क उसी पर डिपेंड होता है आप इस्पीकर ये connection parallel कर रहे तो load कुछ और होगा series कर रहे तो load कुछ और होगा अब मैं आपको थोड़ा diagram के मदद से सही सा समझाता हूँ क्योंकि समझने लाइक चीज यही है आप load को समझ जाएंगे कि load होता क्या है जिस तो देख सकते हैं आपके सामने diagram में दो इस्पीकर है दोनों के नीचे लिखावा है चार चार ओम ठीक है अब एक बोक्स के अंदर दो इस्पीकर फिट होते हैं यह बात में आपको बताईए अब राइट में देखिए एक स्पीकर का load कितना है आठ ओम नीचे दो इस्पीकर जोड रखे हैं मैंने तो ओम कितना हो गया चार ओम हो गया यह निकि ओम गट गया एक तरीके से गट गया लेकिन वो बढ़ता है ओम के अंदर बढ़ता जाता है जैसे कि आठ ओम चार ओम द लोड आट ओम दोनों स्पीकर के आट आट ओम को लोड को जोड़ा तो यहां तो 16 हो गए अब यह 16 हो गए अब यह 16 कैसे होई तो दोस्तों यह connection का फरक यह निकी पर आती parallel connection अलग सीरील करनेक्शन अलग अब सीरीज की बात भी कर लेंगे पैरलल की बात भी कर लेंगे अब चलते हैं सबसे पहले पर लग निकाल दिया वह सेम इसा नेगेटिव के साथ भी किया उसको भी जोड़के अलग निकाल दिया अब लोड टोटल कितना हो गया चार ह यहांने कि लोड आटोम मिलके चार हो मन गया चोटे से डाइग्रम भी देख सकता है आप मैं यहीं चीज कर रखी है पॉजिटिव पॉजिटिव साथ जोड दिया नेगटिव नेगटिव साथ जोड जो तो लोड कितना हो गया चार हो गया अब सामाइन यह बासा में बोले तो यहार, लोड आधा हो गया, पैरलल के अंदर लोड आधा हो जाता है, और सिरीज के अंदर लोड दुगना हो जाता है आसान भासा में तो एसे ही समझ सकते हो, आट ओम और आट ओम जोड़ा, तो यहाँ पे अपना 4 ओम बच गया अब अपन आगे वाले पर चलतें कि आगे वाले में कैसे क्या हुआ तो दोस्तो, अब आप समझ गये होंगे कि यारि, ये चार ओम, चार ओम का बोक्स जो है वो ये आट ओम, आट ओम के स्पिकर से जुड के एक चार ओम का बोक्स कैसे बना अब मैंने यहाँ पर एक box का हिसाब लिखा हुआ है जैसे कि 8 ohm का एक speaker होता है एक box के अंदर 2 speaker लगते हैं तो total box कितने ohm का हो गया चार ohm का हो गया अब यहाँ पर आप बोलोगे क्यार यह दो जुड़के फिर वापिस 2 ohm क्यों नहीं हो गया यह भी मतलब question होगा लेकिन दोस्तों यह speaker box है यह ऐसा नहीं कि आप उन दोनों के wire को भी जोड़ दोगे इसके अंदर स्पिक कॉंस wire लगेगा और वो साथ सीधा जाके fit हो जाएगा amplifier के अंदर इसलिए ऐसा नहीं हुआ अब बात करते हैं series connection की तो दोस्तों series connection में क्या हो यह था मैंने आपको बताए था अंदर जेन आपको याद क्या रखना है कि ohm जो है double हो जाएंगे चार का दुगना 8 आठ का दुगना 16 16 का दुगना 32 तो दोस्तों उसी type से यहाँ पर देख सकते है चार ohm चार ohm के दो speaker पोजिटीव एक साइड अलग निकाल ली एक साइड नेगेटीव होती उस नेगेटीव वाली साइड को अगले speaker के positive पे दिया और उस अगले speaker के negative को मैंने अलग निकाल लिया और एकर दोनों को अपन टोटल लोड निकाल ले तो दोस्तों मेरे को यहाँ पर आठ होम मिल रह सोला हो गया और वापी यहाँ पर चार हो चाहूं के दो वोक्स और आटोम आटोम उसका सोला इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर अपने connection सीरीज में कर रखे थे दोस्तों एक चीज भी बहुत ज़्यादा जरूरी है ओम मेरे भाई लोग वही समझना चाहते होंगे जिनका कुछ ना कुछ खराब हुआ होगा speaker या फिर amplifier अगरा क्योंकि ओम का दोस्तों है ही ऐसा अगर आप गलत ओम को speaker को amplifier को matching करवा देते तो या तो आपका amplifier बाई बार protection mode पर जाएगा ठीक है या फिर आपका amplifier फुक जाएगा और उसका कारण एक ही है connection अगर इस speaker के connection यानि कि आपको पता है सामय ने था generally speaker के box parallel में connect होके दिये जाते हैं काम इतना सा होता है कि दो box को अपने को parallel करना या series करना है वही चीज आपका दिमाग खराब करते हैं और ओम उसी के अंदर दिक्कत देते हैं तो साफ़ बात एक ही है कि आप 4 ओम का एकर आपका amplifier है तो हो सके जितना आप speaker को भी 4 ओम से ही च चार ओम तो यहां पर आपका amplifier तो मांग रहा है 8 ओम और आप दोनों speaker के चार चार ओम निकाल के इसको दे रहे हो तो दोस्तों यहां पर आपके speaker बहुत ज्यादा load consume करेंगे और आपका 100% amplifier हीट होगा तो दोस्तों वीडियो के लाइक जरुसे करना और चैनल पर नहीं तो ज सिदा लेता हूं मिलता हूं ऐसी किसी दूसरी अच्छी वीडियो के अंदर